नमस्कार मैं हूँ पूजा मशिष्ट और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट टीम इंडिया के क्रिकिट कैप्टन विराट कोहली और अनुश्का शर्मा शादी को लेकर खबरों से सुर्खियों में है वहीं मदबरदेश के कटनी में रहने वाली उनकी चाची याने की आशा कोहली का कहना है कि परिवार के किसी भी सदसे को विराट की शादी के बारे में जानकारी नहीं है उन्हें ही नहीं बलकि किसी और रिष्टेदार को भी शादी के बारे में कुछ नहीं पता है बस मीडिया के जरीय मिल रही खबरों से ही पता चल रहा है कि विराट अनुष्का के साथ शादी करने जा रहे हैं अनुष्का शर्मा इटली पहुँच चुकी है और वहां वो विराट से चुप चाप शादी करने जा रही है मैरज की सीक्रिसी को बरकरार रखने के लिए विराट पहले ही इटली जा चुके हैं जबकि अनुश्का शर्माबाद में फैमिली पंडित के साथ इटली रवाना हो गई है कहा जारगा है कि विराट ने फैमिली और क्लोस फ्रेंट्स को ही शादी में इन्वाइट किया है कोहली के चाची और कटनी की पूर्व महापौर आशा कोहली ने कहा कि उन्हें अब तक शादी के बारे में कोई सूचना या नियोता नहीं मिला है दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी है मेरी उन्हें बहुत सारी शुब कामनाए है विराटर मेरा बेटा रूपम लगवग एक ही उम्र के हैं विराट की माँ से बात होती है और हम यही मानते हैं कि जहां भी रहे खुश रहे अनुषका हमारे परिवार की बहु बनेंगी तो अच्छा ही होगा कटनी में रहने वाली विराट की सगी चाची और शेहर की पूर्व मेयर आशा कोहली कह रही है विभाजन के वक्त विराट के दादा जी पाकस्तान से आकर कटनी में बस गय थे हाला कि बाध में विराट के पिता काम के सिलसले में दिल्ली शिफ्ट हो गए विराट के चाचा चाची आज भी इसी शहर में रहते हैं लेकिन कई सालों से उनसे बाक्षीत नहीं हो पाई है विराट आखरी बार अपने चचेरे भाई की डेथ में परिवार से मिलने 11 साल पहले वर्ष 2005 में आये थे उस समय विराट उभरते हुए खिलाडी थे बात में एक रकेट में उनका दरजा भड़ता गया और वक्त की कमी के चलते हैं वो फिर से कटनी शहर आ ही नहीं सके वहीं इस बीच अब खबरे आ रही है कि विराट और अनुशका की शादी होने जा रही है आने वले 9 से 12 दिसंबर के बीच विराट अनुशका शादी के बंदन में भन सकते हैं विराट के चाची ने ये बड़ा खुलासा किया है कि उन्हें क्या परिवार के किसी भी और उष्टिदार को विराट की शादी का निमन तरण नहीं दिया गया है इस वीडियो में फिलाल इतना ही बॉलिवुड और टेलिविजन से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए लॉगिन कीजिए फिल्मे भीट